हलो दोस्तों भारत अपडेट चैनल में आपका स्वागत है और दोस्तों आज एक अपडेट यहां पर आई है निउस्पेपर में तो यह दोस्तों अपडेट नहीं नहीं है जो स्कूल है उनके लिए ही नहीं है और जो कोलेज है उनके लिए यह पुरानी ही अपडेट है ठीक अगर हम बात करें college की तो UGPG बाए HPU के इम्तिहान भी तीन मई के बाद तय करेगी सरकार तो मैंने आपको बहुत बार बोला है आप बहुत बार comment में पूछते हो कि हमारे exam कब होंगे तो मैंने आपको पहले भी बहुत बार बोला है कि आपके exam जो है तीन मई के बाद ही कुछ पता चल पाएगा इसके बारे में मीटिंग हुई थी पिछले कल तो उसमें नहीं बताया है ये उन्हें बोला है कि तीन मई के बाद ही तय करेगी सरकार ठीक है जो undergraduate और post graduate के जितनी भी exams होंगे HPU के तो वो तीन मई के बाद ही decide हो पाएंगे ठीक है तो चली पूरी update यहां पर देख लेते हैं किस परकार से रहने वाली है तो हिमाचुन में lockdown खुलने के बाद board की रद हुई प्रिक्षाएं आयोजित की जाएंगी तो वोड की प्रिक्षाएं आयोजित की जाएंगी lockdown खुलने के बाद इसके साथ ही कोलेजवा विश्य बिदाले में रद हुई प्रिक्षाएं भी अब lockdown खुलने के बाद शुरू की जाएंगी ठीक है lockdown तीन माई को खुलेगा उसके बाद ही कुछ पता चल पाएगा ठीक है दोस्तों और शुक्रवाय को CM जेराम ठाकुर की अध्यक्षिता में बैठक आयोजित की गई इस वैठक में शिक्षा मंत्री सहीत शिक्षा विभाग के आलाधिकारी मुझूद हुए शिक्षा के जुड़े अहम मुद्दों पर हुई इस बैठक में कई निरने लिये गए इसमें हिमाचल में स्कूल शिक्षा बोर्ड की बाहर भी कक्षा के भुगोल वीशे की प्रिक्षा लोगड़ों खत्म होने के बाद करने का फैंसरा लिया गया है तो जो भुगोल वीशे की जो एक्जाम है वो भी लोगड़ों खत्म होने के बाद होगा आपका इसमें करीव 4000 बिद्यार्थी प्रिक्षा देंगे बहीं कोलेजों की बारशिक प्रिक्षाओं का लोगड़ों खुलने के बाद हिमाचल विशे बिद्याले नए सिरेशे शेडियूल तयार करेगा इसी तरह सरकारी स्कूलों की छुटियां घटाने और शैक्षनिक दिवस बढ़ाने को लेकर तीनों में के बाद सरकार बिचार करेगी बारहमी की वुकेशनल और कम्प्यूटर विशे की प्रिक्षाओं के नए लिए नए स्कूल शिक्षा बोर्ड को सी बीए सी से चर्चा करने के बाद फैंसल लेने के लिए अधिक्रित किया गया है इन बेकल्पिक विश्यों को भी अभी प्रिक्षाओं नहीं हो पाई है बैटक में शिक्षा मंत्री शुरेश भारद्वाज ने ये कहा है और कर्फ्यू के कारण ये जो प्रिक्षाओं है इनको पोस्पोन कर दिया गया था तो अभी देखते हैं कोलेज का पता तो तीन मई के बाद ही चलेगा तो तीन मई तक आपको वेट ही करना पड़ेगा और अकर कोई बीच में कोई अपडेट आएगी तो मैं आपको बता दूँगा दोस्तों बट फिलहाल यही लेटेस्ट अपडेट है कि आपका जो है एक्जाम होंगे मई एंड और जून में ठीक है और बाकी ज़्यादा जानकारी ज़्यादा इनफोर्मेशन जो है तीन मई के बाद ही पता चलेगी ठीक है दोस्तों तो यही थी आज की इंपोर्टेंट अपडेट निजवेपर में आई है बहुत सारे निजवेपर में आज आई है आप देख सकते हो ठीक है और यही थी आज की इंपोर्टेंट अपडेट और अगर आपके वीडियो ची लगे तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करिए गा मेरे लेटेस्ट अपडेट के लिए थेंक यू